हेलो स्टूडेंट्स, अब हम समझेंगे chapter number four to the cuckoo. इसके राइटर हैं William Wordsworth. William Wordsworth ने काफ़ी सारी कविताएँ लिखी हैं, लेकिन क्योंकि वो प्रकृति के बहुत समीप रहते थे, प्रकृति के प्रेमी थे, तो उनकी अधिकतर जो कविताएँ हैं वो प्रकृति से संबंधित हैं। तो आपकी ये जो कविता है टू the cuckoo, ये भी कोयल से संबंधित है। आइए इसको समझते हैं। इस कविता को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कुल चार चार लाइनों के आठ इसमें हिस्से दे रखे हैं, यानी चार चार लाइन का एक स्टेंजा होता है, तो टोटल आठ स्टेंजाज इसमें दिए गए हैं। मैं हर चार लाइन को आपको हर चार चार लाइन का जो मीनिंग है वो आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो सबसे पहली चार लाइन में William Wordsworth यानी कवि का ये कहना है कि कुकू के बारे में यानी कोयल के बारे में वो ऐसा कहते हैं कि मैं तुम्हारी आवाज़ सुनता हूँ और जब भी मैं तुम्हारी आवाज़ सुनता हूँ ये तुम्हारी आवाज़ मुझे आनंद देती है। और आगे कवि ये कहते हैं कि हे पक्षी या हे कोयल, क्या मैं तुम्हें एक पक्षी बुलाऊं या मैं तुम्हें एक रहस्यमयी आवाज़ बुलाऊं। ये पहली चार लाइनों का अर्थ है। अगली चार लाइनों में कवि ये कहते हैं कि जब वो घास पर लेटे रहते हैं और आसमान की तरफ देखते रहते हैं तो कोयल की आवाज़ उनको सुनाई देती है और ऐसा प्रतीत होता है कि एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी तक उनकी एक कोयल की आवाज़ जा रही है और कभी उनको ऐसा लगता है कोयल की आवाज़ सुन के कि कहीं नज़दीक से ही उनको ये आवाज़ आ रही है और कभी ऐसा प्रतीत होता है कि बहुत दूर से कोयल की आवाज़ आ रही है। तीसरे स्टेंजा में कवि ये कहते हैं कि खिली हुई धूप और फूलों के बीच में जो जब कोयल की आवाज़ आती है तो बिल्कुल ऐसी प्रतीत होती है जैसे पानी की जो कल-कल ध्वनि होती है उसी प्रकार से कोयल की आवाज़ सुनाई देती है और वो कवि का मन कई तरह की कल्पनाएँ करने लगता है। चौथे स्टेंजा में कवि एक बार फिर से कोयल का स्वागत करते हैं और वो कहते हैं कि मैं आपका स्वागत करता हूँ और वो कहते हैं कि तुम यानी कोयल बसंत को बहुत प्रिय है, यानी बसंत का मौसम जो है उसके बारे में कवि कह रहे हैं कि वसंत ऋतु को बहुत ज़्यादा प्रिय होती है आपकी आवाज़। साथ ही साथ अब वो कहते हैं कि मैं तुम्हें एक पक्षी नहीं बल्कि एक अदृश्य वस्तु मानता हूँ, एक आवाज़ मानता हूँ, एक रहस्य मानता हूँ। पांचवें स्टेंजा में कवि अपने बचपन के दिनों को याद करते हैं जब वो स्कूल में पढ़ने वाले एक छोटे बच्चे थे। तब वो कहते हैं कि उस समय जब मैं कोयल की आवाज़ सुनता था, जब वो कोयल की आवाज़ सुनाई देती थी तो हमेशा वो ये जानने की कोशिश करते थे कि पहाड़ियों से, झाड़ियों से, आसमान से ये कोयल की आवाज़ आ कहाँ से रही है। छठे स्टेंजा में कवि ये कहते हैं कि जब वो आवाज़ आती थी उनको स्कूल के दिनों में तो वो ढूंढा करते थे कि ये आवाज़ आखिर कहाँ से आ रही है। तो उस कोयल की आवाज़ को ढूँढने के लिए या उसका सोर्स पता करने के लिए कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है, कवि अक्सर जंगलों में और घास के मैदानों में ढूँढने के लिए निकल पड़ते थे कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। उस आवाज़ का वो पीछा करते थे जब वो स्कूल में थे।
और सातवें स्टेंजा में कवि वापस वर्तमान में आते हैं और वो कहते हैं कि आज भी मैं तुम्हारी आवाज़ सुन सकता हूँ। जब मैं घास के मैदान में लेटा होता हूँ तो मैं तुम्हारी आवाज़ को सुन सकता हूँ और हमेशा जब भी तुम्हारी आवाज़ सुनाई देती है तो वही जो सुनहरे दिन थे, वो जो सुनहरी यादें थी, वो वापस से मन में ताज़ा हो जाती है, मुझे वही यादें फिर से आने लगती हैं। अंतिम चार लाइनों में कवि ये कहते हैं कि हे पक्षी, तुम ब्लेस्ड हो, यानी तुम्हें आशीर्वाद प्राप्त है। आगे वो कहते हैं कि जिस पृथ्वी पर हम रहते हैं, जब मैं तुम्हारी आवाज़ सुनता हूँ तो ये पृथ्वी एक काल्पनिक जगह लगने लगती है, बिल्कुल एक परियों की सी कहानी में जो स्थान या कोई जो जगह बताते हैं, बिल्कुल वैसी जगह लगने लगती है और ऐसी ही जगह आपको सूट करती है, आपको ऐसी ही सुंदर जगह पर रहना चाहिए।